Very very good morning to all of you. Welcome back to our YouTube channel The Learning Garden. I am Dr. Manju. Today we will start with CLASS-7 NCERT SCIENCE BOOK CHAPTER-5 ACIDS, BASES AND SALTS. ये देखिए जो ACIDS और BASES का जो चैप्टर है या जो हम ये कहें कि ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये बहुत ही डिटेल्ड में कॉन्सेप्ट है और एक्चुअली जो आपके अपर सेक्शंस हैं इवन टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ वहाँ पे भी ये काफ़ी डिटेल में पढ़ना पड़ता है। बट इस वीडियो में हम CLASS-7 के हिसाब से ही देखेंगे, थोड़ा बहुत इनके बारे में जान लेते हैं। तो हम अपना डे टू डे लाइफ में जो सब्सटेंसेस देखते हैं उनसे शुरू करते हैं। जैसे लेमन है, टमारिंड, सॉल्ट, शुगर, विनेगर। तो टमारिंड इमली होता है। तो ये सारे सब्सटेंसेस हम अपनी डे टू डे लाइफ में देखते हैं। अब इनको क्या करना है कि कुछ सब्सटेंसेस को आप टेस्ट करके देख सकते हैं, या फिर हम यूँ कहें कि हम बच्चों से एक एक्टिविटी करवाएँगे, उनको बोलेंगे कि हाँ आप वन वीक तक जो भी आप खाना खा रहे हैं आप एक नोटबुक में एक टेबल बनाइए, उसके एक कॉलम में आप लिख दीजिए नेम ऑफ द सब्सटेंसेस जो भी आप खा रहे हैं, और सेकंड कॉलम में आपको टेस्ट लिखना है। तो अब ये टेस्ट के हिसाब से हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि आपका जो सब्सटेंस है या फिर जो आपके एडिबल आइटम्स हैं वो आपके एसिड हैं या बेस हैं। अच्छा, हमने बताया था टेस्ट, हमने पहले अपने प्रीवियस वीडियोस में टेस्ट के बारे में जो डाइजेस्टिव सिस्टम जब हम कर रहे थे तब हमने बताया था कि फोर टाइप्स ऑफ टेस्ट होते हैं, sour, bitter, salty and sweet. Okay, तो अब हम बात करेंगे जब एसिड और बेस, कोई भी सब्सटेंस एसिड है या बेस है तो उसका टेस्ट क्या होता है। चलिए फिर से जो भी आप खाने में यूज़ करते हैं, जैसे कर्ड है, लेमन जूस है, ऑरेंज जूस है, विनेगर है, इन सब का कैसा टेस्ट होता है? They are sour in taste. और इनको क्या बोलते हैं, मतलब इनके अंदर क्या है, ACIDS हैं। और जिन सब्सटेंसेस में एसिड होता है उनको हम बोलते हैं एसिडिक सब्सटेंसेस। तो इन सब्सटेंसेस का केमिकल नेचर एसिडिक है। अब ये एसिडिक कहाँ से आया? ये एक लैटिन वर्ड है एसिड है, जिसका मतलब होता है सावर। तो जो भी सावर सब्सटेंसेज हैं उनको हम बोलते हैं ये एसिड सब्सटेंसेज हैं, एसिडिक सब्सटेंसेज हैं, एसिड इनके अंदर प्रेजेंट है। अब चलिए ठीक है, कुछ सब्सटेंसेज ऐसे होंगे जिनका सावर टेस्ट नहीं है, हम्म, आप कुछ और सब्सटेंसेज लीजिए। अगर आप बेकिंग सोडा को टेस्ट करेंगे तो ये बीटर इन टेस्ट है। तो अभी और एक काम और कीजिए कि आप जो बेकिंग सोडा है उसको अपने फिंगर्स के साथ थोड़ा रब कीजिए, आपको सोपी जैसा फील होगा, मतलब जैसे साबुन से होता है ना जी, ऐसा फील होगा। तो कुछ, कुछ ऐसे सब्सटेंसेस जो बीटर इन टेस्ट हैं और उनको टच करने पे सोपी फील होता है तो उनको हम BASES बोलते हैं। और इन सब्सटेंसेस का जो नेचर है वो बेसिक नेचर है।
तो अब ये देखिए, क्योंकि अब हर चीज़ जैसे साबुन है, साबुन को आप टेस्ट थोड़ा ना करोगे, हर चीज़ को हम टेस्ट नहीं कर सकते हैं। तो मतलब अभी कोई भी घर में जैसे यूज हो रहा है सब्सटेंस, ये तो हम केवल बच्चों को समझाने के लिए घर की चीज़ों का बता रहे हैं, बाकी बाहर भी इवन लेबोरेटरी में बहुत सारे ACIDS और BASES यूज़ होते हैं। बट यहाँ पे हम ये बात कर रहे हैं कि हर चीज़ को टेस्ट नहीं किया जाता। तो कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है? तो उसके लिए कुछ इंडिकेटर यूज़ होते हैं। तो कुछ स्पेशल टाइप के सब्सटेंसेज हैं which are use to test whether is substance is acidic और बेसिक, और इन सब्सटेंसेज को हम इंडिकेटर्स बोलते हैं। इंडिकेटर्स क्या करते हैं कि जब हम उनको सॉल्यूशन के अंदर चेंज, अम, ऐड करते हैं तो जो इंडिकेटर्स हैं वो अपना कलर चेंज कर लेते हैं। चलिए हम थोड़ा सा बताते हैं कि कुछ तो पहले जैसे हम कुछ एग्जांपल्स लेते हैं कि कौन-कौन से सब्सटेंसेज हैं जो आपका इंडिकेटर की तरह काम करते हैं। अपना घरों में यूज होने वाला टर्मेरिक, हल्दी जिसको बोलते हैं, और लिटमस पेपर एक होता है, एक चाइना रोज पेटल्स, मतलब ये गुड़हल का, उम, पौधा आपने आसपास देखा होगा, बहुत ही कॉमन पौधा है, इसको चाइना रोज पेटल्स बोलते हैं। तो ये कुछ ऐसे सब्सटेंसेज हैं जो इंडिकेटर के लिए यूज़ किए जाते हैं कि ये आपका ये बताएँगे कि जो आपका सॉल्यूशन है वो एसिडिक है या बेसिक है। अच्छा, यहाँ पे do you know में ये दिया है कि कुछ सब्सटेंसेज हैं और उनमें बताया है कि इनमें आपका कौन सा एसिड है या कौन सा बेस है। अगर हम विनेगर की बात करें तो जैसे एसिटिक एसिड दिया है, जब आंट स्टिंग रहता है मतलब चींटी हमें काट जाती है तो वो फॉर्मिक एसिड रिलीज करती है। जितने हमारे सिट्रस फ्रूट्स हैं जैसे लेमन है, ऑरेंज है, उनमें सिट्रिक एसिड रहता है। कर्ड में आपका लैक्टिक एसिड रहता है। तो ये सारे आपको ऐसे याद नहीं होंगे। आपको याद कैसे होंगे कि मान लो आपने आज खाने में जो जो खाया, आपने मान लो कर्ड लिया, और या फिर आपने जैसे खाने में जब आप खाना खा रहे हो आपने कर्ड लिया तो कर्ड में कौन सा एसिड है, लैक्टिक एसिड। तो आप उसको नोट डाउन कर लोगे कि यस आज मैंने कर्ड लिया और कर्ड में लैक्टिक एसिड है। अच्छा, मान लो दिन में आपने फ्रूट खाया, ऑरेंज लिया या आपने लेमन जूस लिया, तो उसमें अरे यार ये तो सिट्रस फ्रूट है, इसमें सिट्रिक एसिड है। तो ऐसे मतलब आपको सोचना है कि यस ये, मैंने ये खाया है तो इसमें कौन सा एसिड है, या कुछ, कुछ बेस भी हम ले रहे हैं क्या, तो वो आपको नोट करना है। अगर आप इमली, ग्रेप्स या फिर अनराइप मैंगोज़ ले रहे हैं, टामारिंड ग्रेप्स और अनराइप मैंगोज़ में आपका टार्ट्रिक एसिड प्रेजेंट होता है। अगर आप आंवला या कुछ सिट्रस फ्रूट्स ले रहे हो तो उसमें विटामिन सी प्रेजेंट होता है या फिर एस्कॉर्बिक एसिड भी प्रेजेंट होता है। अच्छा, कई बार घरों में पालक की सब्ज़ी बनती है, स्पिनच, तो उसमें ऑक्सैलिक एसिड प्रेजेंट होता है। तो मैं बता रही हूँ ये सब आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आप मतलब अभी आपके पास पूरा साल है, जब भी आप खाना खाएँगे, अगर खाने में आपने पालक लिया, आप अपनी नोटबुक में नोट कीजिए, यस आपने स्पिनच खाया है और इसमें एसिड प्रेजेंट है, वो ऑक्सैलिक एसिड है।
अच्छा, आप कुछ और सब्सटेंसेस देखेंगे। अगर आपने लाइम वाटर लिया, लाइम वाटर में कौन सा बेस होगा आपका? Calcium hydroxide. अब ये लाइम वाटर क्या होता है, जैसे आपने चौक देखा होगा, चूना जिसको बोलते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड। अगर कैल्शियम ऑक्साइड को हम पानी में घोल दें, पानी में डिजोल्व कर दें, तो हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है। अच्छा, कई बार मम्मा को देखा होगा कि विंडो क्लीन करने के लिए कुछ सब्सटेंस यूज कर रही है, या घर में मेड आती है तो वो आपकी विंडो की सफाई कर रही है, तो क्या यूज़ कर रही है, वो जो सब्सटेंस यूज़ करती है उसमें होता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड। घर में साबुन तो सब यूज़ करते हैं, साबुन में क्या होता है, साबुन में भी आपका या तो सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है। एक मिल्क ऑफ मैग्नीशिया रहता है जिसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड रहता है। चलिए ठीक है, अब यहाँ पे जैसे बूझो पूछ रहे हैं, क्या हम सारे सब्सटेंसेस को टेस्ट कर सकते हैं हम्म, कि ये प, ये पता करने के लिए कि एसिडिक है कि बेसिक है। तो पहले उसको बोलती है नहीं, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो सब्सटेंसेस हैं ये हमारे लिए हार्मफुल भी हो सकते हैं। तो पहले यहाँ पे सही कह रही है, आपको हर सब्सटेंस को टच नहीं करना है, हर सब्सटेंस को टेस्ट नहीं करना है। हाँ, जो खाने पीने की चीज़ें हैं, जो आप खा रहे हो, पी रहे हो, जो मम्मा आपको खाने को दे रही है, हाँ वो आप ज़रूर नोट कीजिए, उनका टेस्ट नोट कीजिए और आप ये बताइए कि उसमें कौन सा एसिड है। ये जो टेबल आपकी बुक में जो टेबल दी है, इससे आप पता कीजिए, पढ़िए, हाँ आज मैंने ये खाया तो इसमें ये एसिड है। या फिर जैसे चींटी काट गई तो आपको पेन हो रहा है, तो क्यों पेन हो रहा है, क्योंकि चींटी ने वहाँ पे फॉर्मिक एसिड रिलीज कर दिया है। अच्छा, तो सारे के सारे एसिड ऐसा नहीं है कि खाने वाले होते हैं, कुछ एसिड जला भी देते हैं, तो वो आपको बच के भी रहना है। अच्छा, अब हम ये देखेंगे, जैसे हमने बात किया था इंडिकेटर की, इंडिकेटर वो होते हैं कि इन सब्सटेंसेस को हम यूज़ करते हैं ये टेस्ट करने के लिए कि जो हमारा सब्सटेंस है वो एसिडिक है या बेसिक है। तो कुछ नेचुरल इंडिकेटर हैं, चलो हम वहाँ पे, यहाँ पे इस चैप्टर में कुछ नेचुरल इंडिकेटर के बारे में बात करते हैं। तो।